Welcome welcome Hina के किचन में welcome. मेरे प्यारे प्यारे व्यूवर्स को मेरा प्यार भरा सलाम। आज हम बनाएँगे बहुत ही झटपट, सिंपल, आसान और मज़ेदार Chicken Pasta. Chicken pasta बच्चों को, बड़ों को, सभी को बहुत पसंद होता है। बहुत ही शौक़ से सब लोग खाना पसंद करते हैं। Chicken Pasta बहुत ही झटपट बनकर तैयार हो जाता है। बिल्कुल Restaurant jesa Chicken Pasta हम घर पर बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं, वो भी मेरे स्टाइल में। Chicken Pasta बनाने के लिए हमने ये डेढ़ सौ ग्राम हमने पास्ता लिया है। तीन सौ ग्राम हमने यहाँ पे बोनलेस चिकन लिया है, जिसको हमने छोटे छोटे पीसेस में कट कर लिया है। आप चाहें तो चिकन के छोटे छोटे पीस ले लीजिए, चाहे बड़े बड़े। कुछ यहाँ हमने वेजिटेबल्स ली हैं, एक शिमला मिर्च ली है, इसको लंबे लंबे स्लाइसिस में कट किया है। दो मीडियम साइज़ के टमाटर, इनको भी इस तरह के स्लाइसिस में कट कर लिया है। दो मीडियम साइज़ के प्याज, इसको भी हमने बहुत बारीक कट नहीं किया है, थोड़ा मोटा मोटा कट कर लिया है। अब यहाँ एक पैन लेंगे, जितना हमने पास्ता लिया है उससे डबल हम यहाँ पर पानी ऐड करेंगे। पास्ता को हमेशा बॉइल्ड वाटर में ही डालना चाहिए, इससे पास्ता चिपकता नहीं है आपस में। अब इसमें ऐड करेंगे हम वन टीस्पून नमक और टू टीस्पून ऑयल। इससे पास्ता आपस में कभी भी चिपकेगा नहीं और बहुत अच्छे से बॉईल हो जाएगा। अब पानी में हम बॉईल आने देंगे, तब पास्ता ऐड करेंगे। बस ये देखिए पानी में बहुत अच्छा सा बॉईल आ चुका है। अब इसमें ऐड कर देंगे हम पास्ता। बस अच्छे से मिक्स करेंगे, इसको हिला लेंगे। एक दो बार बीच में भी चलाते रहेंगे। बस देखिए बहुत अच्छा सा बॉईल आ गया है। अब इसे कवर करके हम छः से सात मिनट के लिए पका लेंगे। तब तक हमारा पास्ता बनकर तैयार होता है, तब तक हम ग्रेवी की तैयारी करते हैं। यहाँ हमने एक पैन ले लिया है, इसमें ऐड करेंगे हम वन टेबल स्पून ऑयल। ऑयल को गर्म होने देंगे थोड़ा। इसमें ऐड कर देंगे हम प्याज। बस प्याज को कलर चेंज होने तक फ्राई करेंगे थोड़ा सा। बहुत ज़्यादा फ्राई नहीं करना है हमें, बस थोड़ा सा कलर चेंज होना है। ये देखिए थोड़ा सा कलर चेंज हो गया हमारी प्याज का। अब इसमें ऐड कर देंगे हम शिमला मिर्च, इसको भी अच्छे से फ्राई कर लेंगे।
हमें वेजिटेबल को गलाना नहीं है, सिर्फ फ्राई करना है थोड़ा सा। अब इसमें ऐड कर देंगे हम टमाटर, इसको भी फ्राई कर लेंगे। वेजिटेबल को फ्राई करने से बहुत ही अच्छा सा फ्लेवर आता है। बस अच्छे से फ्राई हो गई हैं, थोड़ी देर ऐसे ही छोड़ देंगे। बहुत ही अच्छी सी फ्रेगरेंस आ रही है वेजिटेबल्स की। अब हम इनको निकाल लेते हैं। बस इसी पैन में अब हम वन टेबल स्पून ऐड करेंगे ऑयल। इसमें ऐड करेंगे हम वन टेबल स्पून भरकर लहसुन अदरक का पेस्ट। अच्छा से सौटे करेंगे जिससे लहसुन अदरक का कच्चापन निकल जाए। बस अब इसमें ऐड करेंगे हम चिकन। इसको भी बहुत अच्छे से भून लेंगे लहसुन अदरक के साथ। बहुत ही मज़ेदार, बिल्कुल Restaurant jesa हमारा Chicken Pasta बनकर तैयार होता है। एक बार आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा और अपने एक्सपीरियंस मेरे साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। ये देखिए चिकन हमारा बहुत अच्छे से भुन चुका है। अब इसमें हम ऐड करते हैं अपने मसाले। अब इसमें ऐड करेंगे हम वन टीस्पून काली मिर्च powder, one tablespoon chilli sauce. Chilli sauce आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। अब ऐड करेंगे one tablespoon tomato ketchup और one tablespoon soya sauce add करेंगे। बस अच्छे से मिक्स करेंगे और थोड़ी देर के लिए भूनते हुए पकाएंगे। बस ये देखिए पक चुका है बहुत अच्छे से, हमारा चिकन भी गल चुका है। अब इसमें ऐड करेंगे हम अपनी फ्राई की हुई वेजिटेबल्स, इसको भी अच्छे से मिक्स कर देंगे और थोड़ी देर के लिए पका लेंगे। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरी आपसे हम्बल रिक्वेस्ट है, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। अभी तक हमने इसमें नमक ऐड नहीं किया था, अब इस पॉइंट पर हम नमक ऐड करेंगे वन टीस्पून और अच्छे से मिक्स कर देंगे। नमक हमने बाद में इसलिए ऐड किया है, इससे हमारी सब्जियां गलेंगी नहीं, कुरकुरी रहेंगी। बस अब पास्ता ऐड करेंगे। ये देखिए पास्ते को हमने स्ट्रेन करके रख लिया था, अब इसमें ऐड कर देंगे। अच्छे से मिक्स करेंगे वेजिटेबल के साथ।
बस ये देखिए बहुत अच्छे से हमारा पास्ता मिक्स हो चुका है। बस दो मिनट के लिए हम पास्ता के साथ पकाएंगे, जिससे पास्ता में भी बहुत अच्छा सा फ्लेवर आ जाए। बस हरा धनिया गार्निश कर देंगे। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा, अपनी फैमिली फ्रेंड के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। ऐसी ही सिंपल और आसान मज़ेदार सी रेसिपी देखने के लिए मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। इससे मेरी आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा। ये देखिए, लग रहा है ना बहुत ही यमी। चलिए अब आप भी बनाइए और इन्जॉय कीजिए। फिर मिलती हूँ ऐसी ही सिंपल, आसान और मज़ेदार सी रेसिपी के साथ। तब तक अपना ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।